सबोस कीजिए अभी आपको वो हर एक चीज मिल चुकी है जिसको पाने के ड्रीम्स आप बर्सों से देखते आ रहे हैं आपके पास गाड़ी है, लक्जरी हाउस है, और करोडों अर्बों के हिसाब से पैसा है और किसी भी तरह की आप कुछ चिंता नहीं है लेकिन अब आपकी एज सतर से भी प्लस हो चुकी है और आप अपनी ओल एज की पीक पर आ चुके हैं तो क्या आप इन सभी चीजों को इंजॉय कर पाएंगे? ओविसली यंग एज के कमपैरिजन में तो बिल्कुल नहीं लेकिन ओन एन एवरेज लोग हमेशा इसी ट्रैक पर चलते हैं बाइस से 23 साल की एज तक पढ़ाई फिर 30 से 35 साल की जॉब और फिर बोड़े हो जाने पर रिटार्मेंट का इंतिजार अब यहाँ पर आगर आप मिलियनर बन भी गए तो क्या फाइदा? आपके वह इंजॉइमेंट वाली एज काफी पीछे जा चुकी होगी वैल आज मैं आपके साथ जो बुक समझी शेयर करने वाला हूँ वो आपको यह सोचने पर मजबूर कर देगी क्या खिर क्यों आपको अपको अपनी अर्ली एज में ही डिटायर हो सकते हो अगर मैं आपके सामने ये वर्ट्स बोलता हूँ एक बहुती अमीर इंसान तो आपके ब्रेन में भी पिल गेर्स, रतन टाटा, मुकेश अमवानी, एलाउन मस्क और जेब बिसोस जैसे अमीर लोगों की पिच्चर्स गूमने लग गई होंगी पर हाटली कि किसी ने ये सोचा होगा कि एक 24 से 25 साल का लड़का जो घर बेट है अपने बिजनिस के दुरूर लाकों करोडों कमा रहा होगा ऐसा क्यों? क्योंकि मैक्सिमम लोग ऐसा सोचते ही नहीं कि 24 से 25 साल का लड़का भी मिलियनर बन सकता है और अगर बन गया तो वो उसका लख है आथर एमजे डिमार को जब अपनी चाइल्ड हुड एज में थे तो वो एक दिन अपनी गली में आईस क्रीम खा रहे थे तब ही उनकी नजर एक चमचमाती लेंबरगिनी कार पर पड़ी जो कि उनसे थोड़ी ही दूरी पर खड़ी हुई थी उसकार को देखकर भी आथर के माइंड में यही आया कि जरूर इसका मालिक कोई बूरा आदमी होगा पर जो इनसान उसकार के पास आया उसे देखकर आथर एकदम हैरान हो गए उसकार का मालिक एक 25 साल का नौजवान था आथर ने वहाँ जाकर उस आदमी से पूछा कि आप क्या काम करते हैं तो उस आदमी ने बताया कि मैं एक इन्वेंटर हूँ और वो वहाँ से चला गया बस तभी से ही आथर को ये यकीन हो गया कि कम एज में भी अमीर बनना पॉसिबल है उसके बाद उन्होंने इस बारे में बहुत रिसर्च करी कई अलग-अलग बुक्स पढ़ी लोगों के बारे में जाना जिसके बाद उनको ये पता चला कि इस दुनिया में लोग सिर्फ तीन तरे के रास्तों पर चलते हैं जिन में से पहला है साइड वॉक दूसरा है स्लो लेन और तीसरा है फास्ट लेन तो चलिए एक एक करके हम तीनों के बारे में जानते हैं तो सबसे पहले आते हैं साइड वॉक पर चलने वाले लोग, जिनको साइड वॉकर्स भी कहते हैं, अब ये वो लोग होते हैं जिनका अपने पेशो पर कोई कंट्रोल नहीं होता, इनके हिसाब से जो कुछ है बस आज ही आज है, कल तो है ही नहीं, ना कोई financial planning, ना ही कोई financial goal, ये लोग हमेशा salary to salary पर ही काम करते हैं, मतलब जब भी उनको salary मिलती है, तो ये लोग दिल खोल कर खर्चा करते हैं, और इतना खर्चा करते हैं कि दूसरी salary आने तक इनके पास कुछ बचता ही नहीं, अगर गलती से भी इनकी salary रुख जाती है, तो इनका दिवालिया निकल है, इनका सिर्फ यही मानना होता है कि अमीर बनना सिर्फ एक लग है, वही अमीर बन पाता है जिसका लग अच्छा होता है, अब side walk में भी दो केटेकरी के लोग आते हैं, पहला है side rich और दूसरा है side poor, side poor वही लोग हैं जिनके बारे में मैंने अभी आपको बताया, लेकिन side rich वो लोग होते हैं जो कि हमें देखने में अमीर लगते हैं बट actual में उनकी सारी अमीरी सिर्फ चौफ के लिए ही होती है, इनकी salary अगर 40,000 भी होगी तो फिर भी ये 50-60,000 का phone करी देंगे, भले ही वो phone इनको finance ही क्यों ना कराना पड़े, क्यों? क्योंकि लोगों के सामने इनको अमीर दिखना है, इन लोगों की financial intelligence बिलकुल zero level पर होती है, अगर आप इन लोगों को एक करोड रुपे भी दे दो गए, तो फिर भी वो इनको luxuries खरीदने में ही कर्च कर देंगे, ऐसे लोगों की पूरी life struggle में ही बीच जाती है, और ये कभी भी financially free नहीं बन पाते है Second number पर आते हैं slow lane पर चलने वाले लोग, जिनको slow laners भी कहा जाता है, ज्यादतर middle class लोग EC category में आते हैं, ये लोग side walkers से तो millions of time better होते हैं, इनको at least अपने आने वाली कल की चिंता होती है, ये लोग जिस job या business में काम करते हैं, उसमें से कुछ पैसा save करके invest कर देते हैं, ता ये लोग एक time पर आकर अमीर जरूर बनते हैं, पर तब तक ये अपनी सारी young age गवाँ चुके होते हैं, example, मान लिजे आपको डॉक्टर बनना है, तो इसके लिए आपको इसकी पढ़ाई पूरी करनी पड़ेगी, जिसको पूरी करने के लिए लाको रुपे खर्च हो जाते हैं, इवन कुछ बड़ी degrees के लिए तो करोडों भी, यहाँ पर हम मान कर चलते हैं कि 25 से 30 साल की age में आपने अपनी पढ़ाई भी पूरी कर ली, अब इतनी age हो जाने के बाद अगर आप किसी hospital में job करते हैं, या फिर आप अपना खुद का clinic भी खोलते हैं, तो यहाँ पर आ हैं कि आपको एक doctor बनना ही नहीं है, doctor बनना लोगों को एक dream होता है, ताकि वो लागों की help कर पाएं, बट अगर आप यह सोच कर doctor बनने जा रहे हैं, कि doctor बन जाने के बाद आप बहुत अंबीर हो जाएंगे, तो yes, यह वाला example आप ही के लिए था, बट अगर आपको early age में ह financially free होना है, तो इसके लिए author हम को तीसरा रास्ता recommend करते हैं, जो कि है fast lane का, इस रास्ते पर चलने वाले लोगों को fast laner कहा जाता है, इनकी बड़ाई school या फिर college तकी सीमित नहीं रहती, यह हर दिन कुछ नगुछ नया सीखते रहते हैं, अपनी knowledge को improve करते रहते हैं, ताकि इ जरूँ एक ऐसा system create कर सकें, जिससे उनको जिन्दगी बर कमाना ना पड़े, और इसके लिए वो जितने हो सके assets create करते हैं, और एक time पर आकर वो millionaire बन ही जाते हैं, वह यह सब इतना आसान भी नहीं है, इस process में आपको side walk और slow lane के मुकापले ज्यादा मेनत लगती है, बहुत स pass lane के रास्ते पर चलने का तरीका क्या है, तो इसलिए मैं आपके सास्थ 4 points share कर रहा हूँ, जो आपको जरूर follow करने चाहिए, आगर आप अपनी early age में ही millionaire बनना चाहते हैं, point number one, attack the need, आपको एसस सिस्टम या फिर business create करना होगा, जो लोगों की need को पूरा करता हो, क्योंकि जितनी साथा value आप लोगों को provide करेंगे, in future आप उतने ही अमीर बनते चले जाएंगे, example, जब लोगों को auto या बस के लिए घंटों तक wait करना पड़ रहा था, तो उनकी इस problem को Ola ने समझा, और एक application based taxi service को provide कर दिया, और आज आप जानते ही हैं के Ola कितनी बड़ी company बन चुगी है, ठीक इसी तरह, hotels के लिए परेशान हो रहे हैं लोगों को Oyo ने समझा, और cheapest price मे लोगों को ठेहराने का system create कर दिया, और Oyo भी आज बहुत जादा popular हो चुका है, आपको भी SI system create करना होगा, जो लोगों की जरूरतों को पूरा करता हो, जितने बड़े level पर लोगों की problem होगी, उसको solve करने के बाद उतने ही जादा अमीर आप वहाँ से बनते चले जाएंगे दूसरा point है, high entry barrier business, अब इसको कुछ इस तरह समझते हैं कि मान लीजिए आपने एक कपड़े की shop खोली, तो आपको क्या लगता है वो खुलते ही famous हो जाएगी, बिलकुल नहीं, आपके जैसे ही हजारों लाखों और लोग भी हैं जो अर्रेडी इस काम को पहले से करते आ रह रो कर पाएगा, third point है, scability, आपके पड़ोस वाली किराने की shop भले ही कितनी भी बड़ी है पर उसका मालिक इतना अमीर नहीं होगा जितने अमीर जैब बेजौस है, reason, scability, आपके एरिये की दुकान सिर्फ एक particular area को ही cover कर पा रही है, पर Amazon के तरुआ पूरे world में कहीं से भी shopping क कर सकते हैं, ठीक इसी तरह आपके area के burger वाला इतना famous नहीं होगा, जितनी famous McDonald company है, burger तो दोनों ही बनाते हैं, बट McDonald ने अपने आपको scale किया हुआ है, जिससे पूरी दुनिया के लोग उस company को जानते हैं, तो इसलिए author हम को यही advice करते हैं, कि जितने बड़े level पर आपका business scale हो जो कि सोत वक्त भी आपके लिए पैसा बनाता रहे, example, अगर आप Amazon या Flipkart पर एक online seller हैं, तो लोग कभी भी आपके product को खरीज सकते हैं, वो भी बिना आपके वहाँ involved हुए, या फिर एक घर खरीद कर rent पर दे देना, यहां भी आपके पास बिना किसी मैनत के पैसा आता रहे ठीक इसी तरह और भी काफी सारे ऐसे एसे एसेट्स हैं जो कि 24 आर्ट्स आपके लिए पैसा बनाते रहेंगे, वो भी आपके ज़्यादा बिना involved हुए, जिन मैसे टॉप 10 एसेट्स के बारे में मैंने एक वीडियो भी बनाई हुई है, इस वीडियो के खता होने के बाद आ टेक आउट करें, आप इस सभी बाते मैंने आपको MJ डिमार्को की बुक The Millionaire Fast Lane से बताई हैं, इस बुक में इसी तरह की और भी काफी सारे इंट्रेस्टिंग बाते बताई गई हैं जो आपको जरूर पढ़नी चाहिए अगर आप अपनी यंग एज में ही सफाल होना चाहते ह इसका लिंक में ने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, वहां से जाकर आप इस बुक को पर्चेस कर सकते हैं, लाइक और शेयर कीजिए अगर ये वीडियो आपको जरह भी यूसफुल लगी होता है